नेचर लवर्स, जो पौधा आज आप देख रहे हैं ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। ये एक गांव देहात में लगाया हुआ मिल जाता है, इधर उधर लोग इसे ग्रो करते हैं, लेकिन अधिकतर ये प्राइवेट गार्डन या घरों में ही मिलेगा। ये जंगलों में बहुत कम मिलता है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट पौधा है। पहले हम इसके कुछ मेडिसिनल गुण आपको बता देते हैं। Root is considered as expectorant, bark, leaves and seeds cathartic, leaves anthelmintic, hepatoprotective and antiseptic. Paste of leaves is used for treating piles. Infusion of fresh leaves with sugar is given in jaundice. इसका प्रयोग परजीवी कृमियों को नष्ट करने के लिए एवं मतली, अपच और आंतों के विकारों में छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। फेफड़ों के पुराने संक्रमण में उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके प्रयोग के दौरान तंबाकू और शराब का प्रयोग ना करें, वरना आपको पूर्ण लाभ नहीं मिल पाएगा। लोग इसे Uchhaya के नाम से जानते हैं। ये एक जादुई पौधा है। इसकी पत्ती को हाथ से छूने, हाथ में बांधने या जेब में रखने मात्र से आप बुरी नज़र से बचे रहेंगे। कटे, जले एवं फोड़े पर बांधने से दर्द दूर होकर वह ठीक हो जाता है। इस पौधे को लगाने से घर में सुख शांति एवं सुकून रहता है और वर्चस्व में वृद्धि होती है। तो आप देख रहे हैं इस पौधे को किस तरह का पौधा है। ये हमने वीडियो आपको दिखाया है। इसमें फूल, पत्ती और फल, इसकी सारी चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए पत्तियां। इससे पहले हमने एक पौधा इसी तरह का आपको पहले भी दिखाया था, जिसका नाम था कैसिया ऑक्सीडेंटेलिस, जिसको पमाड़ कहते हैं। इस उसकी पत्ती इससे थोड़ी बड़ी होती है, फलियां लंबी होती हैं और ऊपर को मुड़ी होती हैं, चपटी होती हैं, बीज थोड़े लंबे से होते हैं, लेकिन इसकी पत्ती उससे छोटी होती हैं। पत्तियों की डंडी लाल होती है, तना लाल होता है और फलियां गोल होती हैं और उससे छोटी होती हैं। ये आप देख रहे हैं किस तरह की इसमें फलियां आई हुई हैं, फ्लावर किस तरह के आए हुए हैं। ये आप वीडियो में देख रहे हैं, अच्छी तरह से इसे पहचान लीजिए। इसकी पत्ती को आप हमेशा साथ रखें। अगर साथ रखेंगे तो आपको लू लगने का भी खतरा नहीं रहेगा और सर्दी में कभी-कभी ठंड सता जाती है तो उसमें भी इसको प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ थोड़ा सा अजवाइन का प्रयोग करें या अदरक का।
हल्का सा। तो इस तरह ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, तो इसे आप लगाएं, दूसरों को भी लगाने के लिए प्रेरित करें। और इसे गांव में अगर आप किसी से पूछेंगे तो Uchhaya के नाम से लोग इसे बता देंगे, जहां भी लगा होगा लोग इसे बता देंगे। दूर दूर से लोग इसे जलने कटने पर लेने के लिए आते हैं। अगर जल जाता है तो इसकी पत्तियों को पीस करके उस पर लगाने से राहत मिलती है और बहुत जल्द ठीक हो जाता है। जलने पर इससे बढ़िया औषधि और कोई नहीं है। ये बहुत ही अच्छी औषधि है, इसे आप देखिए और इसे प्रयोग करिए, दूसरों को बताएं और वीडियो को आप देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अच्छी लगे इसे शेयर भी करें। तो ये आप देख रहे हैं इसमें, तो यह पौधा जादुई पौधा है। अगर आप इसे पहचान लेंगे तो आपके बहुत काम आएगा। बहुत सारे रोगों में ये काम आता है। इससे पेट की अपच वगैरह सब दूर हो जाती है और अगर खुश्की आई है आंतों में तो वह भी दूर हो जाती है। इस पौधे से शारीरिक शक्ति मिलती है और शरीर में ताकत का एहसास होता है। ये पौधा मन को प्रसन्न करता है, मन खुशी से झूमने लगता है। तो इस पौधे को आप याद रखें, भूल ना जाएं और इसके बीज जहां मिले उसे ला कर के अपने घर में लगाएं। वीडियो देखने के लिए thank you.